जैसा कि आप जानते हैं, देश महामारी से जंग लड़ रहा है और इस जंग को जीतने के लिए हमारी सरकार यथार्थ प्रयास कर रही है और इससे जुड़ी आज एक अच्छी खबर निकल रही है। ये खबर क्या है, आइए जानते हैं। दोस्तों, मई के महीने में 8 करोड़ वैक्सीन सरकार राज्यों को दे सकी है, लेकिन इस वैक्सीन सप्लाई को अब 50% के करीब बढ़ाकर 12 करोड़ सप्लाई कर दी गई है। यानी कि एक महीने में 12 करोड़ लोगों को वैक्सीन लग सकती है। इतनी सप्लाई हमारी कंपनियां करने वाली हैं, क्योंकि सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया ने आज कहा है कि वो ये 10 करोड़ वैक्सीन जून महीने में देगी और तीसरी वैक्सीन स्पुतनिक 5 का भी प्रोडक्शन देश में स्टार्ट हो गया है, जिससे वैक्सीनेशन को एक नई रफ्तार मिलने वाली है। वैसे तो संक्रमण की रफ्तार देश में धीमी चल रही है, लेकिन वैक्सीन की रफ्तार तेज चल रही है और इसे और भी तेज़ी आने वाले समय में लाई जाएगी और आने वाले समय में हम फिर से दूसरे देशों को वैक्सीन एक्सपोर्ट भी करेंगे। दोस्तों, आपके मन में सवाल होगा कि हम फिर से अपनी वैक्सीन एक्सपोर्ट कब करेंगे, क्योंकि लगातार उन देशों में चीनी वैक्सीन पहुंच रही है जहां पर पहले भारतीय वैक्सीन बेची गई थी। हमारी सरकार का मानना है कि 2021 के अंत तक 18 साल से ऊपर की आबादी को टीका लगा दिया जाए और देश में तीनों वैक्सीन का रिकॉर्ड उत्पादन 2021 के अंत तक शुरू हो चुका होगा। और एक बार हमारे 18 साल के ऊपर लोगों को टीका लग जाएगा, हम फिर से तैयार हो जाएंगे दुनिया में अपनी वैक्सीन उतारने के लिए। आप कहेंगे भारत की वैक्सीन दुनिया के देशों में एक्सपोर्ट को लेकर आपको जल्दी क्या है? जल्दी इसलिए है क्योंकि हमारा बना बनाया बाजार और बनी हुई कमाई पर चीन कब्जा करने जा रहा है। 75 से ज़्यादा देशों में भारतीय वैक्सीन पहुंच गई थी और करोड़ों की हिसाब से हमें ऑर्डर मिल रहे थे, लेकिन देश की स्थिति ने हमारी अंतर्राष्ट्रीय बाजार की कमाई को प्रभावित किया है और चीन को मजबूत किया है। और इसीलिए इस वैक्सीन वॉर में हमें जल्दी से प्रोडक्शन बढ़ाकर 18 साल को वैक्सीनेट करके एक्सपोर्ट पर फोकस करना होगा, क्योंकि दुनिया के कई गरीब और कई अमीर देश हमारी वैक्सीन पे ही डिपेंड करते हैं। आपका क्या कहना है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा।